नमस्कार मित्र जैमात अदी स्वागते आप सभी का हमारे यूट्यूब चेनल में तो कन्या रासी वालू मित्रो आप से बड़ा खुश किस्मत और कोई नहीं होगा पूरे 51 लाग की गड़ी आपको मिलेगी मित्रो दिनांक 27 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तब याने कि इन साथ दिनों में आपकी खुशियों को देखकर दुस्मनों के सीने में आग लगेगी हर कोई आपकी खुशियों से मित्रो हेरान रहे जाएंगा क्योंकि स्वयम परमात माने अब यह संके दे दिये हैं कि आपके जीवन में सुखों का आगमन होने वाला है मित्रो आने वाले यह साथ दिन आपके जीवन के लिए बहुत ही जादा महत्प्रन होने वाले हैं आप सभी से अनुरोद करते हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर अन्त तक ध्यान से देखेगा वीडियो में बदाए गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा तो भ्यम अवस्च्ट लेकिएगा गुर्देव आपकी सारी मनुकामनाई पुर्ण करेंगी मित्रो वियापार की डरेष्टी से नोग्री की डरेष्टी से पारिवारिक जीवनी आपन के लिए प्रेम संभंदों के लिए साथ ही मित्रोवी ध्यारतियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको यही सारी ज्यानकारी प्रतान करेंगे तो चलिए अब आप सभी का किमती वक्त गवाई बिना बात करते हैं अगले साथ दिनों के मेहत प्रुनस समय अंतराल की तो मित्रो इस समय के अंतराल में आप खुद को उर्जा से सराबोर मेहसूस करेंगी लेकिन काम का बोज आप में खीच पेदा करेगा ही करेगा यह बात आपको मित्रों हम बदा देते हैं कि काम का बोज आपके उपर बना रहेगा जिसका सीधा असर आपकी सेहत पर भी पड़ेगा तो अब स्वयम को सकरात्मक बना कर रखना आपके लिए बहुत जरूरी होगा अगर आप अपनी रचनात्मक प्रतिभा को सही तरीके से इस्तमाल करें तो वह काफी फाइदे मन साबित होगी मित्रों यह बात धियान रखिएगा कि अपनी रचनात्मक प्रतिभी का सही से इस्तमाल करें जब आप सम्हों में हो तो धियान रखिए कि आप क्या कह रहें हैं कि जब आप बड़े लोगों की बीज में बेठें या मित्रों की बीज में या कहीं भी बेठें तो सब्दों का उसी चैन करना आपकी जीवन सेली में होना चाहिए आपके प्रिये का मोड ठीक नहीं है इसलिए सोच समझ कर कोई भी काम करें क्योंकि मित्रों उनके मोड को यदि थोड़ा सावी जट का लगा तो हो सकता है कि इससे रिष्टे तूट जाए आपके पास अपने समताव को दिखाने के कई मोके हाथ लगेंगे तो इन मोकों को हास से बिलकुल नहीं जाने देना है क्योंकि ग्रह सीधा संकिर दे रहे हैं मित्रों कि यदि आप इन मोकों को पेचान जाते हैं और जीवन में आगे बढ़ सकते हैं तो यही सबसे बढ़िया मोका रहेगा कि इन मोकों का फायदा उठाए मित्रो आपको बता दे कि खाली समय में आप अपने मोबाल पर कोई वेब स्रीज देख सकती हैं तो जो खाली समय मिल रहा है उसे व्यार्थ ना गवाए जीवन में किस तरह से आपको योजनाय बनानी है परिवार के प्रति क्या योजनाय रखनी है बच्चों के भविश्य के बारे में सोच विचार करके इस वक्त का आप सदुप्योग कर सकती है आपके जीवन साथ की बेरुखी आपको उदास रख सकती है गर पर अपने इश्ट देव को पीला पुष पर अर्पित करने से पारिवारिक जीवन खुसहाल रहेगा मित्रो दूसरों के सफलता को सरहा कर आप उसका लुफ्त ले सकते हैं क्योंकि आप मित्रो जलने वाली प्रवत्ति के लोग नहीं है आप यही सोच रखते हैं कि सब के साथ सब का विकास हो और जो आपके आसपास के लोगों हो उनको भी सफलता प्राप्त हो और आपका यही सुभाव आपको जीवन में हमेशा आगिर लेकर जाएगा आपको किसी अग्यात इस तरोज से पेशा प्राप्त हो सकता है जिसे आपकी कई आर्थिक परिसानिया तो दूर हो जाएगी लेकिन मित्रो अग्यात इस तरोज से पेशा प्राप्त हो रहा है तो इसमें कहीं एसा ना हो कि आपके ओपर कोई कानोने कारवाई चालू हो जाए पेशों का जरा धिहान दरकिए क्योंकि कभी कभी हम लालच के चक्कर में दो नंबर के काम में भी फस सकते हैं आपको अपना बाकी वक्त बच्चों के संगो जाना चाहिए चाहिए इसके लिए आपको कुछ खास ही क्यों ना करना परे थोड़े बहुत ठकराओं के बावजूद भी मित्रो आप बच्चों की परेसानियों को समझ जाएंगे और जल्द से जल्द उनकी समझ्याव को हल करने में आप सहीयोग करेंगे मित्रो आपका प्रेम जीवन बहुत बढ़िया बना रहेगा किसी प्रकार का कोई उतार चड़ाव आपके प्रेम जीवन में नजर नहीं आ रहा है और आप अपने संगी को खुश रखने में काम्याब होंगे जो काम आपने किया है उसका असरे किसी और को बिलकुल न ले जाने दे जिने रिस्टो को आप एहमित देते हैं उन्हें समय देना भी आपको सिखना होगा नहीं तो रिष्टे तूट सकते हैं और आप अपने जीवन साथी के प्यार की गर्माहट भी महसूस कर सकते हैं आप सभी को बता दे कि जरासी अपने सेहत का विशेश ध्यान रखने की सलह आपको दी जाती है अब सेहत का ध्यान की स्थरे रख सकते हैं कि समय पर खान पान करें समय पर सोएं समय पर जागे व्यायाम और योगा को अपने दिल चर्या में सम्मलित करें अस्वगंधा की जड़ चित कबरे कपड़े में लपिट कर अपने पास रखने से नोकरी वब बिजनेस में आपकी तरक्की होगी मित्रो आपके पास प्रचूर मात्रा में उर्जा होगी अप चुकी इस उर्जा का सद उप्योग करना चाहिए लेकिन काम का बोज आपके ओपर बन रहा है हमने आपको पहले भी बताया है मित्रो तो थोड़ा सा आपको धियान रखना चाहिए और निवेश करना कई बार आपके लिए फाइदे मन्द साबित होता है लेकिन आपको यह बास समझ में नहीं आ रही है आप मित्रो सिर्फ अभी का लाप देख रहे हैं लेकिन हमें जीवन में आगे कीमी सोच कर रखना है मित्रो आपको बता दे कि क्योंकि पूराने निवेश से आपको मुनाफ़ा हुआ है तो यह इस समय में आप और निवेश करेंगे तो आगे चल कर और मुनाफ़ा होगा माता पिदा की तबियत में सुधार आपको नजर आएगा और बे आपना प्यार आपके ओपर बरसाएंगे प्रेम के टरश्टी कोण से समय उत्तम है कामकाज के मौर्चे पर आपकी कड़ी मेहनत जरूर रंग लाएगी आपको प्रिष्टो की एहमियत का अंदाजा हो सकता है क्योंकि ज़्यादातर समय आप अपने परिवार के लोगों के साथ बिताएंगे और आपका जीवन साथी काफी रोमानी मिजाज में है कच्चे कोईले जल में प्रवाहित करने से सेहत अच्छी बनी रहती है इसा हमारे सास्त्रों में बताए गया है और मित्रों जीवन में धेरे बना कर रखना आपके लिए बहुत जरूरी है धेरे बनाए रखें क्योंकि आपकी समझदारी और आपके प्रियास आपको सफलता जरूर दिलाएंगे जो निवेस के औ आफकी और आएं उन पर विचार जरूर करें क्योंकि बिना सोच विचार करें ये बिना यदि आपने निवेस कर दिया और पेशा कहीं डूप गया तो पच्छ्टाना आपको पड़ेगा मित्रों लोगों को नहीं इसलिए सोच समझ कर आपको पेशा लगाना चाहिए साथी आपको बता दे कि जो निवेश के अउसर है उन पर विचार करे लेकिन धंत भी लगाए जब आपन योजनाओं को भरिवाती अज्यान कर ले घरेलों मामलों पर तुरंत ध्यान लेने की जरूरत है आपकी ओर से की गई लापरवाही महंगी साविध हो सकती है और अचानक मिला कोई सुख़संदेश नेंद में आपको मिठे सपने देगा मित्रो सुख़संदेश की कामना और आप प्रतिक सा लंबे समय से कर रहे थे अचानक मिला सुकसंदेश जीवन में परिवर्तन लाएगा कारी छेतर में आपके प्रतिद्वन्दियों को अपने गलत कामों का फल मिलेगा और अपने भाई बेहनों के साथ घर पर कोई मोवी या मेच आप देख सकते हैं एसा करके आप लोगों के बीच में प्यार का इसाफा होगा और अपने जीवन साथी के साथ आप प्यार और रोमानियस से भरे पुराने दिन फिर से जी पाएंगे तामबे या सोने के पात्र में जल पीएं इससे पारिवालिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा और उम्मिदों की जादूई दुनिया में बिना किसी की मदद के ही आप धन कमा पाने में सक्सम होंगे धर का कुछ समय तलता है आ रहा है कुछ काम तलता आ रहा है आपको थोड़ा वक्त देना है और घर के कामों को जल्ले से जल्ल दूर करना है जो हमारे नए जातक इस चैनल पर नए आए हैं तो आपको बता देते हैं कि हमारे चैनल से आप जूड़िये का आवश्य है क्योंकि बहुत ही रोचक एवं यानवर्दा के लिए हम आपको प्रदान कराएंगे आप अपने प्रेमी के साथ कहीं बाहर गुमने का प्लेन बनाएंगे लेकिन किसी जरूरिक काम के आने की वज़े से यह प्लान कामयाब नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से आप दोनों के बीच कहा सुनी हो सकती है अब मित्रो ऐसे में आपको इसला दी जाती है कि पहले अपने ज़रुरी काम निप्टा ले उसके बाद यूजनाय बना ले तो वीडियो की समापती यहीं पर होती है वीडियो गर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर लीजेगा और कमेंट बॉक्स समय गुरुजी का आशिरवाद प्राप्त करने के लिए स्री सिवाई नमस्तु भ्यम अवश्य लिखेगा और देनिक रासी फल एवं रोजाना ग्यान बर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सस्क्राइब करके हम से अभी जुड़ेगे